नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज चलिए कुछ नया सीख लेते हैं, कुछ आपको अपडेट दे देता हूं। और अगर आप वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को लेना सब्सक्राइब। चलिए कुछ नया सीखिए या फिर कोई अपडेट आप तक पहुंचाता हूं।
दोस्तों आज बात करने वाले हैं जुपिटर डिजिटल बैंक अकाउंट के बारे में, जहां पर आप सेविंग अकाउंट खोल सकते थे, खोला भी होगा आपने, कई सारी वीडियोस मैंने भी बनाई है। इनका टाई अप है फेडरल बैंक से, तो इनका आज मेल रिसीव होता है जहां पर लिखा है भी हुआ है an important update on Jupiter reward. तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा जो यहाँ पे स्टार्टिंग 12 जुलाई से हो जाएगा, रिवार्ड आर चेंजिंग यहाँ पे लिखा हुआ आप देख रहे होंगे, जो कि 12 तारीख से अप्लीकेबल हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है उसके बारे में बताता हूँ। आपको यहाँ पर मिनिमम एवरेज बैलेंस भी अपडेट करना होगा। अब अगर आपको रिवार्ड आपको चाहिए स्पेंड पर, चाहे वो डेबिट कार्ड हो या फिर यूपीआई, अगले तीन महीने तक ऐसा भी यहाँ पे शायद लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि जो आपने फिजिकल कार्ड ऑर्डर किया है उस पे जो ये ऑफ़र था कि वन परसेंट आपको रिवार्ड मिल जाता था ऑल अदर स्पेंड पर, चाहे यूपीआई हो या फिर डेबिट कार्ड की ट्रांजैक्शन करते थे आप तब। लेकिन अब यहाँ पर आपको मिनिमम एवरेज बैलेंस दस हज़ार एवरी मंथ कंटिन्यू करना पड़ेगा। आपका मिनिमम जो बैलेंस है वो दस हज़ार रखना पड़ेगा, मेंटेन करना पड़ेगा, तभी आपको वन परसेंट रिवार्ड मिलेगा डेबिट कार्ड और यूपीआई स्पेंड पर। अब यहाँ पर कई सारे क्वेश्चंस भी यहाँ पे लिखे हुए हैं इससे रिलेटेड, क्योंकि जाहिर सी बात है सबके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर होगा, क्योंकि पहले जब ये अकाउंट खुला था तो वहाँ पे आपको ऐसा नहीं था कि आ, कुछ मिनिमम एवरेज बैलेंस आपको मेंटेन करना आ, रहता था कि आपको रिवार्ड मिल सके। बाकी जो क्वेश्चंस हैं यहाँ पे आप पॉज करके देख सकते हैं कि मंथली एवरेज बैलेंस क्या है और आपको वो क्यों मेंटेन करना पड़ा पड़ेगा, कैलकुलेट कैसे करना है, और अगर आप जुपिटर में आप, आप मतलब अप्रैल से पहले बनाया है या अप्रैल के बाद बनाया है, तो ये सारे क्वेश्चन आपको मेल में ही रिसीव हुआ होगा। हो सकता है आपको भी रिसीव हुआ हो ये मेल। तो यहाँ पर जो सीधे सीधे अपडेट है वो यही है कि आपको मिनिमम एवरेज बैलेंस जो है वो दस हज़ार लगभग तीन महीने की कुछ बात कही गई है, आप एक बार पढ़ लेना। तो वहाँ पर कहा गया है कि अगर आप मिनिमम एवरेज बैलेंस दस हज़ार लगभग रखते हैं तभी आप वन परसेंट डेबिट कार्ड और यूपीआई ट्रांजैक्शन पर अर्न कर पाएंगे, जो रिवार्ड आपको मिलता था। और आपको बताना चाहूँगा जुपिटर एज की बात नहीं हो रही है, वो पे लेटर ऐप था। ये सेविंग अकाउंट यहाँ पे आप खोल सकते हैं, इनका टाई अप फेडरल बैंक से है। तो ये Jupiter digital bank account app की मैं बात कर रहा हूँ। आप बता सकते हैं कमेंट करके कि आपको ये मेल रिसीव हुआ है या नहीं, या जो ये अभी नया अपडेट लेकर के ये आए हैं आपको कैसा लगा। और अगर आपको continue one percent reward all spend और यूपीआई पे चाहिए तो आपको मिनिमम एवरेज बैलेंस जो है वो टेन थाउजेंड मेंटेन करना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि क्या पता, शायद कंफर्म नहीं हूँ, हो सकता है कि आपको अकाउंट को एक्टिव रखने के लिए हो सकता है मिनिमम एवरेज बैलेंस भी मेंटेन करना पड़े इन फ्यूचर, जैसे डिजी बैंक में हुआ था। बाकी अभी देखना होगा कि ये अपडेट लेकर के आते हैं कि मिनिमम एवरेज बैलेंस अब आपको मेंटेन करना पड़ेगा, चाहे वो फाइव थाउजेंड हो या टेन थाउजेंड हो। जैसे डिजी बैंक में आपको याद होगा, डिजी बैंक पहले जीरो बैलेंस अकाउंट था, उसके बाद मिनिमम एवरेज बैलेंस वहाँ पे फाइव थाउजेंड मेंटेन करना पड़ता था। तो अभी फ़िलहाल रिवार्ड के लिए है, देखते हैं फ्यूचर में क्या होता होता।